Hello cricket lovers, Chennai versus Punjab Kings के बीच मैच होने वाला है। मैच 54 किस टीम के लिए मैच इंपॉर्टेंट है? अगर चेन्नई हारी तो उनको क्या लॉस होगा, और पंजाब तो ऑलमोस्ट 99% तक या फिर 100% आप मान सकते हो वो एलिमिनेट हो चुका है, तो अपने प्राइड के लिए खेलेंगे। तो अब तो शायद उनको यंगस्टर्स को तैयार करना चाहिए, बजाय कि अपने जो प्लेयर नहीं चल रहे उनको लगातार खिलाए जा रहे हैं। तो अपनी टीमों में कुछ बदलाव चाहेंगे दोनों ही टीमें, और बड़े खिलाड़ी की वापसी हो सकती है चेन्नई की टीम में। और वहीं अगर बात करें मैच नंबर 53 होने वाला है जो कि दुबई में होने वाला है, और काफ़ी शानदार स्टेडियम वो माना जाता है, जहाँ पर टॉस फैक्टर बहुत ज़्यादा मायने रखता है। जो भी टॉस जीतेगा पहले गेंदबाजी का फैसला लेगा और चेज़ करना पसंद करेगा। और चेन्नई टारगेट देने में काफ़ी परेशानी सामना कर रही है, तो वो चाहेगी इस बार चेज़ करें और काफ़ी जल्दी चेज़ करें और टॉप टू में फिनिश करें। अगर चेन्नई ये मैच हारती है तो वो टॉप टू में काफ़ी मुश्किल हो जाएगा उनका टिकना, तो उनको ये मैच जीतना ज़रूरी है। वहीं पंजाब अपने प्राइड के लिए खेलेंगे। बात करते हैं हेड टू हेड की, अभी तक इनके बीच 25 मुकाबले हो चुके हैं, जिसमें चेन्नई जीती है 15 और 9 जीती है पंजाब। तो भाई काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा, परंतु चेन्नई का दबदबा पंजाब पर रहा है और पंजाब कुछ खासा दबाव नहीं डाल पाती चेन्नई पर, तो चेन्नई फेवरेट रहने वाली है। उनकी प्लेइंग 11 पर बात करते हैं अब। उनके जो ओपनर रहने वाले गायकवाड़ और डू प्लेसी रहने वाले हैं। उसके बाद आपको दिखेंगे कौन, मोइन अली। उसके बाद आपको देखेंगे कौन, रॉबिन उथप्पा या रायना, क्योंकि अब कंफर्म हो चुका है कि उथप्पा ही शायद आपको खेलते हुए दिखाई दें और उथप्पा को उस रोल के लिए तैयार किया जा रहा है। फिर आपको रायडू दिखेंगे, रायडू के बाद आपको धोनी दिखेंगे, धोनी के बाद जडेजा, जडेजा के बाद आपको फिर से ब्रावो दिखेंगे, ब्रावो के बाद आपको शार्दुल ठाकुर और दीपक चहर दिखेंगे। और हैजलवुड की जगह आप किसी अदर फॉरेन बॉलर की तरफ जा सकते हैं, नगीडी को खिलाइए आप, और या फिर इमरान ताहिर को एक एडिशनल स्पिनर के तौर पर आप ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हैजलवुड कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं, बहुत महंगे जा रहे हैं। तो चेन्नई की जो वीकनेस सबसे ज़्यादा लग रही है वो हैजलवुड ही लग रहे हैं अभी, तो उसको बदलाव करना चाहिए। वहीं अगर बात करें कि पंजाब किसको खिलाएगा, तो पंजाब मयंक अग्रवाल और केएल राहुल की ओपनिंग से ही जाएंगे और इस पर ही पूरा मैच टिका रहता है। जहां इनका पहला विकेट गिरा, वहीं पंजाब का जितना लगभग इम्पॉसिबल ही जाता है, तो भाई इन दोनों पर काफ़ी कुछ पंजाब की टीम टिकी है। तो अगले साल उम्मीद करेंगे पंजाब काफ़ी अच्छे रिप्लेसमेंट भी लेगी। तीसरे नंबर पर आपको देखेंगे एडन मार्करम, उसके बाद आपको देखेंगे निकोलस पूरन। तो भाई पूरन ने पूरे साल दिमाग ख़राब कर रखा है, कुछ ही परफॉर्मेंस नहीं की इन्होंने, और पंजाब को ज़्यादातर मैच इसने हरवाई हैं। और पूरन के बाद अगर बात करें तो सरफराज खान और शाहरुख खान दिखेंगे, और उसके बाद आपको देखेंगे कौन, ऑनरिकस, पिछले मैच में काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की थी। उसके बाद आपको हरप्रीत बरार, तो मैं कह रहा हूँ कि हरप्रीत बरार को आप ऊपर ऊपर खिला सकते हैं, एक विकेट पे या दो विकेट पे, काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है, लंबी हिट भी लगा सकते हैं, पावर प्ले में अच्छा यूज़ कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें रवि बिश्नोई और मोहम्मद शमी, और उसके बाद आपको अर्शदीप सिंह खेलते हुए दिख सकते हैं। और यहाँ पर जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले गेंदबाजी का फैसला लेगी और बाद में टारगेट को ईजिली चेज़ करना, और क्योंकि ड्यू फैक्टर भी रहने वाला है, मैच दिन में है, परंतु आप जानते हो पिच सूखी रहेगी, फ्लैट रहेगी, इतना ज़्यादा मदद नहीं मिलने वाली, परंतु बॉलर्स भी अपना एडवांटेज यहाँ ले सकते हैं। I hope आपको मैंने जो बताया पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगे इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्रिकेट से जुड़ी अपडेट के साथ।